हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग economic survey का Chapter 1 की समरी हम लोग समरी को डिटेल में अ, समझेंगे, ठीक है। और ये जो लेक्चर सीरीज है economic survey पे, इसमें 12 लेक्चर आएंगे और हर चैप्टर पे एक एक सीरीज आएगी, ठीक है, जिसमें हर एक चैप्टर की समरी होगी, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो ये फर्स्ट चैप्टर है State of the Economy 2022 and 23 Recovery Complete। इसमें क्या कौन कौन से टॉपिक हैं? तो पहला इन्होंने डिस्कस किया है Global Economy Battles Through a Unique Set of Challenges। तो जो ग्लोबल इकोनॉमी के चैलेंजेस रहे हैं पहले इन्होंने उसको डिस्कस किया है। फिर उसके बाद Macroeconomy and Growth Challenges in the Indian Economy। Third है कि Indian Economic Resilience and the Growth Driver of the Indian Economy, and then India Inclusive Growth and Outlook for 2023 and 24। So this are the topic. चलो ठीक है, फर्स्ट को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो देखो, Global Economy Battle Through the Unique Set of the Challenges। तो 2020 से जो ग्लोबल इकोनॉमी उनको तीन शॉक्स, बड़े बड़े तीन शॉक्स लगे हैं, ठीक है। उनमें से पहला है pandemic included, pandemic induces contraction of the global output। Second है Russia Ukraine conflict which is leads to surge in inflation, and third है uh, all the central bank across the uh, world they started to raise in the uh, policy hike, uh, policy rate hikes to reduce or curb the uh, inflation. So these are the three challenges uh, जो इकोनॉमिक ने फेस किया है। तो uh, मैं इस तीनों को एक्सप्लेन करता हूँ आपको इन the depth कि कैसे ये हैं, ठीक है। तो पहला जो चैलेंज है कि पेंडेमिक, पेंडेमिक आया था देखो 2020 में, ठीक है। उससे हुआ क्या, पेंडेमिक की वजह से आउटपुट फॉल हुआ। तो आउटपुट फॉल होने की वजह से हुआ क्या, तो गवर्नमेंट जो है और सेंट्रल बैंक सभी कंट्रीज के और इकोनॉमी के, उनका काम था इस output, output fall, that means growth fall हुई तो ग्रोथ इंक्रीज करना। फॉर the growth government के पास कौन सा टूल होता है जिसको करते हैं, कहते हैं हम लोग फिस्कल पॉलिसी। तो फिस्कल पॉलिसी में गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर इंक्रीज कर देता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर इंक्रीज करता है, कैश ट्रांसफर करता है पब्लिक के अंदर। सो अलग अलग पॉलिसी के थ्रू गवर्नमेंट जो है एक्चुअली सपोर्ट करती है अपने कंट्री सिटीजन्स को, ठीक है। सिमिलरली सेंट्रल बैंक क्या करेगा, सेंट्रल बैंक बैंक्स को, कॉर्पोरेट को सपोर्ट करेगा by providing loan at the lower interest rate, है ना। So money actually central bank का काम है मनी लिक्विडिटी मार्केट के अंदर you know handle करना। तो वो क्या करेगा, वो बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी प्रोवाइड कर देगा जबकि जब उसे ग्रोथ को इंक्रीज करना हो, ठीक है। सो यही ये दोनों ये सेम चीज़ अपनाई गई by all the government and central bank in the world and across the world during the pandemic। उसके बाद हुआ क्या कि uh, जैसे ही सप्लाई तो इम्प्रूव हुई नहीं। क्यों सप्लाई नहीं इम्प्रूव हुई? Because सप्लाई तो हुई थी because of pandemic, और जो डिमांड है वो आफ्टर the 5 और 6 मंथ क्या हुई, वो डिमांड सेम की सेम रही। तो because of this mismatch in demand and supply they leads to inflation। You you I hope you know that कि inflation simple rise in the price, ठीक है। गुड्स की प्राइस, जनरल प्राइस इंक्रीज होती है इकोनॉमी में तो उसको इन्फ्लेशन बोलते हैं। तो होता क्या है, जब आ, देखो ये होता है डिमांड और ये है जैसे सप्लाई। सो अगर यहाँ पे होती है प्राइस और यहाँ पे होती है प्राइस, तो अगर जनरली डिमांड इंक्रीज हो लेस से, है ना, और सप्लाई सेम की सेम रही, तो ये देखो पहले प्राइस कितनी थी लेस से यहाँ पे पी वन, तो प्राइस क्या हो जाएगी यहाँ पे, now the intersection point is this and price is P two, ठीक है। तो from this simple you know diagram you can understand कि कैसे mismatch of the supply and demand will lead to inflation। So ये फर्स्ट शॉक था जिसकी वजह से इन्फ्लेशन इंक्रीज हुआ, ठीक है। Now the second was Russia Ukraine war, because of that हुआ क्या, सप्लाई में और डिस्ट्रप्शन हुए, ठीक है, और कमोडिटी प्राइसेस इंक्रीज हो गई, फ्यूल, फ्यूल और ऑयल प्राइसेस इंक्रीज हो गई, जिसकी वजह से क्या हुआ, वर्ल्ड वाइड इन्फ्लेशन और ज़्यादा अधिक हो गया, है ना। अब इन्फ्लेशन जो है सभी के जो सब, सब जो सेंट्रल बैंक होते हैं उन मोस्ट ऑफ जो कंट्री हैं वो उनमें जो सेंट्रल बैंक है वो या तो इन्फ्लेशन टारगेटिंग फॉलो करते हैं, जिसमें या तो फिक्स इंटरेस्ट रेट या रेंज ऑफ इंटरेस्ट रेट वो लोग फॉलो करते हैं। As for the example India में क्या होता है, दो परसेंट से चार परसेंट से, दो परसेंट से चार परसेंट, सॉरी नॉट चार परसेंट, सिक्स परसेंट, ठीक है, two percent to six percent R B I का जो है ये टॉलरेंट बैंड है फॉर द इन्फ्लेशन। तो सेंट्रल बैंक का फंक्शन क्या है, सेंट्रल बैंक का फंक्शन है ग्रोथ को भी सपोर्ट करो और उसके और प्राइस स्टेबिलिटी को भी देखो। तो यहाँ पे क्या हुआ, एज द इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ तो यहाँ पे सेंट्रल बैंक क्या करेंगे, अब वो क्या करेंगे, इन्फ्लेशन को कम करने की कोशिश करेंगे। तो ये लोग इन्फ्लेशन कैसे कम करेंगे, तो पहले इन्होंने इन्फ्लेशन एक्चुअली आया कैसे, तो बहुत ज़्यादा पैसा और you can say liquidity in the in the market, तो बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी कैसे इन लोगों ने लाया हुआ, तो ये लोग क्या करते हैं, इंटरेस्ट रेट को कम कर देते हैं to increase the liquidity in the market और you can say money supply. कैसे कैसे अगर वो इंटरेस्ट रेट को क्या बोला जाता है, कॉस्ट ऑफ बोरोइंग, अगर कॉस्ट ऑफ बोरोइंग कम हो जाती है तो लोग बहुत ज़्यादा बोरो करेंगे, है ना। तो इसी की वजह से इंटरेस्ट रेट कम करने से कॉस्ट ऑफ बोरोइंग कम हो जाती है और मनी सप्लाई इंक्रीज होती है। तो सिमिलरली व्हेन जब भी सेंट्रल बैंक को इन्फ्लेशन कम करना होता है तो वो इंटरेस्ट रेट इंक्रीज कर देते हैं, जिसको पॉलिसी रेट भी बोला जाता है, ठीक है। तो आफ्टर दिस अगर आप देखोगे तो यूएस में भी इन्फ्लेशन अधिक था, जिसकी वजह से यूएस का जो सेंट्रल बैंक है फेड ने, उसने क्या किया, रेट हाइक किया। तो रेट हाइक करने की वजह से क्या होगा, जो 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 इन्वेस्टर है, इंटरनेशनल इन्वेस्टर है, वो क्या करेंगे, वो पैसा अपना कहाँ से कहाँ लेके जाएंगे। सिंपल सी बात है, कोई भी इन्वेस्टर होगा तो वो अपना इन्वेस्टमेंट रिटर्न इंक्रीज करना चाहेगा, वो भी वहाँ पे जहाँ पर जो इकोनॉमी स्टेबल हो। तो as compare to emerging market और डेवलपिंग इकोनॉमी, यूएस जो इकोनॉमी वो बहुत ज़्यादा स्टेबल है, और अगर वहाँ पे इंटरेस्ट रेट हाई हाई मिलेगा तो जो इन्वेस्टर हैं वो क्या करेंगे, अपना कैपिटल एडवांस डेवलपिंग कंट्री से निकाल के एडवांस इकोनॉमी लाइक यूएस में डालेंगे, ठीक है। तो सिमिलरली सेम थिंग ये हुई, जैसे ही यूएस ने जो कि रेट हाइक किया, पॉलिसी रेट इंक्रीज किए to decrease the inflation in their country, हुआ क्या कि जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने कैपिटल जो है क्या किया, यूएस में डाला, जिसकी वजह से हुआ क्या, you can same feel the you know, आप लोग ने सुना होगा न्यूज में कि इंडिया में जो है कैपिटल का आउटफ्लो हो रहा है, ठीक है, और फॉरेन रिजर्व कम हो रहे हैं इंडिया के। और ये सेम थिंग हुई सभी कंट्रियों के साथ, है ना। और ये ये कुछ कंट्रियों के साथ तो इतना अधिक हुआ जिसकी वजह से उनका जो है कोलैप्स कर गई कंट्रियाँ, ठीक है, इकोनॉमी कोलैप्स कर गई। तो देखो उससे होगा क्या, demand demand for the US dollar would increase, है ना, डिमांड बढ़ेगी यूएस डॉलर के लिए, ठीक है। जैसे ही लोग जब ये लोग इधर इन्वेस्ट करना शुरू करेंगे तो यूएस डॉलर अप्रिशिएट होगा अगेंस्ट अदर करेंसीज। तो अगर अदर करेंसी के अपेक्षा में यूएस डॉलर ज़्यादा क्या होगा, स्ट्रॉन्ग होगा, तो कंट्रीज जो हैं, अदर्स कंट्री हैं, उनकी क्या होगा, करंट अकाउंट डेफिसिट इंक्रीज हो जाएगा। सिंपली करंट अकाउंट डेफिसिट होता क्या है, करंट अकाउंट डेफिसिट होता है इंपोर्ट माइनस एक्सपोर्ट, ठीक है। तो अगर इंपोर्ट जो है वो हायर हुआ एक्सपोर्ट से, तो वहाँ पे क्या होगा, करंट अकाउंट डेफिसिट होता है। और जब भी uh, जब भी डॉलर अप्रिशिएट होता है तो करंट अकाउंट डेफिसिट क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, बिकॉज कंट्रीज को ज़्यादा पे करना पड़ता है for you know bringing same amount of quantity. तो जिसकी वजह से क्या होता है, करंट अकाउंट डेफिसिट इंक्रीज हो जाता है। नाउ देखो इसका इफेक्ट क्या आता है, यूएस ने क्या किया, रेट हाइक किया, तो उससे क्या होगा, capital draw into the US market causing the US dollar appreciate against the most of country, ठीक है। और currency, this leads to the widening the current account deficit and increase the inflationary pressure in the net importing economy. Net importing economy वही है जिनमें इंपोर्ट ज़्यादा होता है, तो इनमें होगा क्या, ये जैसे इन्फ्लेशन कैसे इंक्रीज करता है, तो देखो ये जो भी रॉ मटेरियल है प्रोडक्ट बाहर की इकोनॉमी से मंगा रहे हैं, इनको ज़्यादा पे करना पड़ रहा है, ये ज़्यादा जब पे कर रहे हैं तो उसकी प्राइस इंक्रीज हो रही है, प्राइस इंक्रीज हो रही है तो वो ऑफकोर्स इन्फ्लेशन में कंट्रीब्यूट कर रही है। तो because of this rate hike है ना, जो पॉलिसी रेट हाइक की, किया जा रहा है अभी के टाइम में जो by the all the central bank और परसिस्टेंट इन्फ्लेशन, दिस इन दोनों की वजह से जो आईएमएफ है उस, उसने अपने वर्ल्ड इकोनॉमिक, इकोनॉमिक Outlook में अक्टूबर 2020 में जो ग्लोबल ग्रोथ है ना उस, उसको कम कर दिया था, उसकी फोरकास्ट को कम कर दिया था, ठीक है। और ये फर्दर कम ही कर रहे हैं लोग because of अभी भी इन्फ्लेशन हाई है इन एडवांस इकोनॉमी और अभी भी चांसेस है कि ये पॉलिसी रेट इंक्रीज कर सकते हैं, जिसकी वजह से uh, जो ग्लोबल इकोनॉमिक Outlook है वो बहुत सही नहीं दिख रहा है, जिसकी वजह से ऐसे भी कमेंट आ रहे हैं इकोनॉमिस्ट के कि वर्ल्ड ग्लोबल इकोनॉमी बहुत बड़ा रिसेशन में जा सकती है, ठीक है। तो this are the reason. Now let's talk about the Indian economy. और इंडियन इकोनॉमी भी कुछ सेम इफेक्ट से ही गुजरेगी जो अदर्स इकोनॉमी गुजरी हैं, जैसे कि पेंडेमिक आया, पेंडेमिक का इंपैक्ट क्या हुआ, सिग्निफिकेंट जीडीपी कॉन्ट्रैक्शन, मतलब जीडीपी फॉल हुई। एंड एफ वाई ट्वेंटी टू में Indian economy started recover despite of Omicron wave of the January 2022। Omicron wave जो है as compare to previous two war, इसका इफेक्ट इंडियन इकोनॉमी पे बहुत ही कम रहा। और फिर आउटपुट जो है इंडियन इकोनॉमी में F Y twenty financial year twenty two में वो वेंट पास इस प्री पेंडेमिक लेवल और इकोनॉमी फुली रिकवर कर गई, ठीक है। बट हुआ क्या कि कॉन्फ्लिक्ट इन यूरोप, वही सेम चीज़ रसिया यूक्रेन का वॉर की वजह से क्या हुआ, country retail inflation has crept above the RBI tolerance range in the January 2022। तो देखो जब मैंने बताया था कि जो आरबीआई का, देखो एक्चुअली में आपको पता होगा कि ये जो वॉर है यूरोप में ये हुई थी फेब 2022 में, ठीक है। बट यहाँ पे देखोगे आप जनवरी में ही इन्फ्लेशन क्या था, टॉलरेंस रेंज के ऊपर था, ठीक है। टॉलरेंस रेंज आरबीआई, आरबीआई का क्या है, आरबीआई क्या है, सेंट्रल बैंक है, उसका टॉलरेंस रेंज है क्या, टू टू सिक्स परसेंट, ठीक है। तो सिक्स परसेंट से अबव जनवरी में ही था, ठीक है। बट इनकी वॉर ने क्या किया, और भी अधिक कर दिया इसको, जिसकी वजह से हुआ क्या, फॉर द टेन मंथ हमारे जो आरबीआई ये इन्फ्लेशन को कम करने की कोशिश की, ठीक है, बट टेन मंथ के लिए ये जो है अबव सिक्स रहा, ठीक है। ये अभी नवंबर 2020 में ये हमारे टारगेट रेंज में आया। तो देखो यहाँ पे हुआ क्या, not only the RBI, government ने भी बहुत सारे मेजर्स लिए to you know decrease the inflation. So RBI तो क्या करेगा, आरबीआई सेम थिंग, वो पॉलिसी रेट क्या करेगा, देखो आरबीआई क्या करेगा, आरबीआई पॉलिसी रेट इंक्रीज करेगा to reduce inflation. Similarly government क्या करेगी, तो गवर्नमेंट एक इंपोर्ट इन्फ्लेशन बोला जाता है, जो कि सिमिलरली होता क्या है कि जैसे इंपोर्ट ड्यूटी लगी होती है, कोई भी चीज़ आप इंपोर्ट करते हो, कोई भी रॉ मटेरियल इंपोर्ट करते हो, तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है, वो, वो इंपोर्ट ड्यूटी को कम कर सकती है, जिससे होगा क्या कि उस जो भी आप रॉ मटेरियल इंपोर्ट कर रहे हो कंट्री के अंदर उसकी प्राइस कम हो जाएगी, ठीक है।
इंपोर्ट ड्यूटी अगर कम करेगी गवर्नमेंट, है ना, इंपोर्ट ड्यूटी अगर कम करेगी तो उससे होगा क्या, प्राइजेस जो है गुड की वो कम हो जाएंगी, जिससे क्या होगा, इन्फ्लेशन पे थोड़ा कंट्रोल होगा, ठीक है। तो सिमिलरली गवर्नमेंट ने ये ऐसे स्टेप्स लिए और जो भी जो गुड जो इंपॉर्टेंट है फॉर the domestic demand उसको क्या करेगी, उसके एक्सपोर्ट पे प्रोविजन लगा सकती है। जैसे इंडियन गवर्नमेंट ने provision of on the wheat, export of wheat पे लगाया था, ठीक है। तो ये सारे कुछ स्टेप इंडियन गवर्नमेंट ने लिए थे, ठीक है। और आरबीआई ने सेम इन्फ्लेशन को कम करने के लिए पॉलिसी रेट इंक्रीज किए थे। बट अब देखते हैं कि इंडियन इकोनॉमी पे क्या कौन से चैलेंजेस हैं। तो challenges for the Indian economy is still depreciating of rupees. जैसे मैंने एक्सप्लेन किया था कैसे किसी भी कंट्री का करेंसी डिप्रिसिएट होगी because of the when the US will increase their policy rates. तो अभी भी क्या है, there is likelihood to further increase in the policy rate by the US Fed. इसकी अभी भी uh, संभावना है, जिसकी वजह से क्या होगा, अभी भी हमारा ये चैलेंज अभी भी है कि रुपीज़ डिप्रिसिएट कर सकता है, ठीक है। और because of this rupee depreciating widening in the current account deficit, तो करंट अकाउंट डेफिसिट भी मतलब इंक्रीज हो सकता है because of still we have the same situations, है ना। और लॉस ऑफ द एक्सपोर्ट, तो देखो लॉस ऑफ एक्सपोर्ट कैसे हो सकता है इंडियन इकोनॉमी में, क्योंकि है अभी भी ये पॉइंट है कि जो वर्ल्ड ग्रोथ है वो बहुत स्लो डाउन होने वाले हैं, डिमांड कम होगा, डिमांड कम होगा तो हमारे भी जो प्रोडक्ट है उनकी डिमांड ऑल ओवर द वर्ल्ड कम होगी, जिसकी वजह से हमें लॉस हो सकता है एक्सपोर्ट के अंदर। Export loss in the export का मीनिंग यही है कि एक्सपोर्ट कम होगा, इसके चांसेस हैं, ठीक है। तो this are the challenges that Indian economy will would face in the upcoming years, ठीक है, और अपकमिंग टाइमिंग, है ना। Despite all these challenges, agency around the world continue to project India faster growing econ-, uh, growing major economy at the 6.5 to 7% in the FY23. But still हमारी जो ग्रोथ है वो फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी होने वाली है और उसकी ग्रोथ 6.5 to 7% है, ऐसा प्रेडिक्ट किया जा रहा है around the, uh, agencies around the you know world. तो चलो ठीक है, देखते हैं कैसे कौन-कौन से फैक्टर हैं इस रोबस्ट, uh, इकोनॉमी में, रोबस्ट स्टोरी में। तो private consumption, first of all private consumption and second capital formation. तो देखो प्राइवेट कंजम्पशन की स्टोरी आप इससे समझ सकते हो कि क्यों प्राइवेट कंजम्पशन स्ट्रॉन्ग है इंडिया में। तो उसके रीजंस हैं कि वैक्सीनेशन ड्राइव जो है वो हमारे इंडिया में बहुत ही अच्छी हुई, जिसकी वजह से हुआ क्या कि कंज्यूमर्स के सेंटिमेंट्स जो हैं वो ग्रोथ को लेके बहुत सही हैं इन, इन, इन इंडिया, जिसकी वजह से हमारा कंजम्पशन बहुत सही रहा। और uptick in the private consumption has boost the production activity and resulting in the increasing in the capacity utility across the sector, ठीक है। तो capital expenditure is very important for, uh, you know upcoming timing. और नेक्स्ट है द कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो अभी देखे जाए तो capital expenditure which increase by 63.4% in the first 8 month of the FY23, है ना। So this is another growth driver of the Indian economy. You know that कि अगर कोई भी कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है क्या है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर पे जो भी एक्सपेंडिचर होते हैं जो कि in the long run economy को बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, ठीक है। इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड, हॉस्पिटल्स, ये सब जो भी uh, जिन पे एक्सपेंडिचर होता है, जिससे क्या होता है इकोनॉमी को लॉन्ग रन में बेनिफिट होता है। जैसे कि अगर ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्मेशन जितना आसान होगा उससे होगा क्या कि बिजनेस बहुत फास्ट हो पाते हैं, ठीक है। सिमिलरली, uh, अभी हमारी जो फाइनेंशियल हेल्थ है, है ना, of the our public sector bank, वो भी बहुत इंप्रूव हो चुकी है, है ना। Then there increase the credit supply, है ना। Consequently credit growth in the micro MSME sector has been remarkably high over the 30%, ठीक है। तो एमएसएमई भी बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है और इसमें अगर ग्रोथ, क्रेडिट ग्रोथ अच्छी है तो ये भी एक अच्छा साइन है फॉर द इंडियन इकोनॉमी, है ना। और हमारा बैंकिंग सेक्टर भी इस समय बहुत ही अच्छी पोजीशंस में है, उसके कई सारे रीजन है। एक तो गवर्नमेंट ने जो अ, हमारा जो यूपीआई सिस्टम है वो, वो अच्छा है। गवर्नमेंट ने जो जनधन अकाउंट और अकाउंट ओपन कराए हैं, जिसकी वजह से क्या हुआ है कि लोग, अ, वो हमारे, अ, बैंकिंग सेक्टर को बहुत अच्छी यू नो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, डेटा मिल रहा है और सेविंग्स भी बढ़ रही है, ठीक है। तो ये सारे रीजंस हैं, ठीक है। Now inclusive, India inclusive growth को देख लेते हैं कि, अ, इंक्लूसिव ग्रोथ की स्टोरी क्या है इंडिया की। तो growth is inclusive when the is create job, so this is very important line I think. देखो होता क्या है कि इसके पहले भी इंडिया जो 2000 से 2008 के पहले तक का जो ग्रोथ थी हमारी वो बहुत अच्छी थी, बट उसके, उसके में एक ही, उस ग्रोथ में यही इशू था कि उसमें जॉब क्रिएट नहीं हुई थी, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट उतना अच्छा नहीं रहा था जितना अच्छा हमारी ग्रोथ रही थी, ठीक है। तो एक्चुअली ग्रोथ किसी भी इकोनॉमी की अगर जीडीपी ग्रोथ अच्छी करती है बट अगर उसकी एम्प्लॉयमेंट नहीं हो तो उससे होगा क्या, इनइक्वालिटी इंक्रीज होती है, ठीक है। इनइक्वालिटी मतलब क्या है कि कुछ, अ, कुछ पार्ट जो है, कुछ सेक्शन जो है इकोनॉमी का, उसको कुछ ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलता है उस ग्रोथ का, ठीक है। इसलिए ग्रोथ जो है इंक्लूसिव होती है वो ज़्यादा बेटर होती है as compare to just growth, है ना। इसलिए हर इकोनॉमी जो है इंक्लूसिव ग्रोथ पे ध्यान देती है। आपने सुना होगा फाइनेंशियल इंक्लूजन, सो ये सारे बहुत इंक्लूजन ऑफ ऑल, हमें हर इकोनॉमी, इकोनॉमी में जो हर सेक्शन के व्यक्तियों को हमें इंक्लूड करना है इस ग्रोथ के पार्ट में, ठीक है। So this is, uh, you know official and unofficial source of confirm that the employment level has risen in the current financial year. तो एम्प्लॉयमेंट अगर इंक्रीज होगा, again this is a better situation as compare to previous, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने डेटा प्रोवाइड किया है कि, अ, 9.8% से एम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो फॉल हुआ है। अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट रेट 9.8% था जो सितंबर 2021 में, वो कितना हो गया है 7.2% है ना, after you know ending सितंबर 2022। तो अनएम्प्लॉयमेंट फॉल हुआ है और सेम थिंग एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हुआ है, ठीक है। नाउ यहाँ पे पॉइंट है कि credit, uh, emergency credit line guarantee scheme, this is this actually ये जो स्कीम है वो एमएसएमई के लिए है, जो कि उनको हेल्प की, अ, उनके, अ, उनको जब क्रेडिट की आवश्यकता थी बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो वो एफ वाई ट्वेंटी वन में लाई गई ये स्कीम थी। पीएम किसान, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम थी फॉर द, अ, यू नो, अ, एक, एक थोड़ा इनकम प्रोवाइड करती है किसानों के लिए, and, and this scheme actually covering household half of the rural population. So ये भी एक बहुत बड़ा यू नो, अ, पॉइंट है यहाँ पे। Now the PM गरीब कल्याण अन्न योजना, ठीक है, ये योजना के अंदर मुफ्त, अ, मुफ्त, अ, अन्न प्रोवाइड किया जाता है, फ्री डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फूड, है ना। और यूएनडीपी जो है, अ, अपने रिपोर्ट में जुलाई में ये स्टेटमेंट देता है कि recently inflationary episode in India would have a low poverty impact due to well targeted group और well targeted support. So actually, um, ये इसी सब, अ, पॉलिसीज को यू नो देखते हुए यूएनडीपी अपने इस रिपोर्ट में ऐसा बोलता है, ठीक है। Again we will if we see the survey of national family health survey, ठीक है, इस सर्वे दिखाता है कि इंडिया जो है improve the rural welfare indicator, ठीक है, फ्रॉम, uh, एफ, फ्रॉम 2016 टू 2022, ठीक है। तो इसमें जैसे कि जेंडर हो, fertility rate, household amenity and women empowerment, ये सब, ये सब जो रूरल वेलफेयर इंडिकेटर थे इन सब में इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। अब देखते हैं हम लोग outlook report, outlook for 2023 and 24। तो India recovery from the pandemic was very you know quick, है ना, some of say the V shape recovery, है ना, and the growth in the upcoming, uh, year will be supported by the solid, uh, demand. Again the demand you can, uh, con-, uh, conclude here, uh, consumption, include here consumption, and a pickup in the capital investment. So these are the you know uh, again the factor that will support the future demand, uh, future growth in the economy. And here are the other, यहाँ पे अलग भी कुछ दे दिए गए हैं जो कि हमारे इकोनॉमी को सपोर्ट करेंगे, जैसे कि पब्लिक डिजिटल प्लेटफॉर्म। एक्चुअली हमारी डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए। देन द गति शक्ति, गति शक्ति भी एक बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट स्कीम है जो कि क्या करती है, सारी जो भी जो भी मिनिस्ट्री है इन सबको एक प्लेटफॉर्म पे लाके ये अपने एक दूसरे के साथ डेटा शेयर करते हैं अंडर अंडर दिस स्कीम, और जिसकी वजह से पॉलिसी मेकिंग में और हेल्प मिलती है, इंप्लीमेंटेशन में हेल्प मिलती है, ठीक है। Production link incentive scheme to boost the manufacturing output. You know that production link जो इंसेंटिव स्कीम है ये फोर्टीन सेक्टर में वर्क करे, जिसमें होता क्या है, गवर्नमेंट इंसेंटिव देती है उन कंपनियों को जो कि प्रोडक्शन जो है इंक्रीज करते हैं, ठीक है। तो survey projected the baseline GDP growth 6.5 percentage in the real term in the FY 24। Now यहाँ पे मैं नेक्स्ट पेज पे जाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो ग्रोथ प्रोजेक्शन है वो इस पेज में आप लोग को समझ में आ जाएगा कि जो ये जो है हमारे economic survey द्वारा जो प्रोजेक्शन है कि इंडिया की ग्रोथ जो है सिक्स से सिक्स पॉइंट एट में है, ठीक है। और ये जो एस्टिमेट है by the O E C D, I M F, R B I, World Bank और एशियन डेवलपमेंट बैंक, तो इन सब के द्वारा ये सब जो परसेंटेज है वो दिए गए हैं। तो आप लोग देख सकते हो मोस्ट ऑफ सिक्स और सेवन के बीच में ही है, except the O E C D. So I hope this lecture you know explain you whole the summary of this chapter 1, और इन द नेक्स्ट अब हम लोग चैप्टर 2 की समरी नेक्स्ट डे देखेंगे, ठीक है।